Covid-19 का और एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस का रिलेशन इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। Covid-19 के केसेस जैसे ही बढ़ना शुरू हो जाते हैं, वैसे वैसे एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस बंद होना शुरू हो जाते हैं या फिर ऑनलाइन शिफ्ट होना शुरू हो जाते हैं। जम्मू कश्मीर में कल ही नई Covid-19 गाइडलाइंस जो आई हैं, उसमें सभी ऑफलाइन क्लासेस के ऊपर रोक लगा दी गई है। चाहे कॉलेजेस हों, स्कूल्स हों, पॉलिटेक्निक्स हों, आईटीआईज हों या कोचिंग सेंटर्स हों, सिविल सर्विसेज, इंजीनियरिंग या नीट के, सभी को कह दिया गया कि आप online mode of teaching adopt करें और कोई इन पर्सन टीचिंग अलाउ नहीं की जाएगी। लेकिन कल ही शाम को ये गाइडलाइंस आई हैं और आज परेशानी ये बन गई है कि जिन जिन इंस्टीट्यूशंस में एग्जाम्स होने थे, आखिर अब वो एग्जाम्स कैसे पॉसिबल हो पाएंगे, क्योंकि इसी Covid-19 की गाइडलाइन में एक लाइन ये भी है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल जो परमिटेड हैं किसी भी इंडोर आउटडोर गैदरिंग के लिए, उसे रिस्ट्रिक्ट किया जाएगा 25 लोगों पर। तो 25 लोग, आप जानते हैं कि एग्जामिनेशन हॉल में भी अगर बच्चे इकट्ठे हो रहे हैं तो वो इंडोर गैदरिंग ही है, और अगर आप 25 से ज़्यादा बच्चों को इकट्ठे होने की इजाज़त नहीं दे सकते तो एग्ज़ाम आखिर पॉसिबल कैसे हो पाएगा। बात की जाए तो क्लस्टर यूनिवर्सिटी में आज ही बीकॉम, बीकॉम ऑनर्स का एग्जामिनेशन है। उसके अलावा जम्मू यूनिवर्सिटी में फोर्थ सेमेस्टर के एग्जामिनेशन आने वाले दिनों में होने वाले हैं। स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज हैं, वहाँ पर एग्जाम होने वाले हैं। और ये बहुत सारे एग्जामिनेशन जो अब ऑफलाइन होने वाले थे फाइनली, जिसको लेकर जब डेट शीट निकली तो बच्चों ने प्रोटेस्ट भी किया और अलग अलग कारण उन्होंने बताया कि ये एग्जाम्स ऑनलाइन क्यों होने चाहिए। लेकिन उस समय क्योंकि Covid-19 के केसेस इतने बढ़े नहीं थे, इस वजह से यूनिवर्सिटीज़ ने भी एक क्लियर स्टैंड लिया कि एग्ज़ाम जो है वो तो ऑफलाइन ही होंगे, यानी कि फिजिकली आकर बच्चों को एग्ज़ाम लिखना पड़ेगा। एक कारण इसका ये भी माना जा सकता है कि जो जनरल परसेप्शन सभी एकेडमिशियंस में इस Covid-19 के कारण बनी है वो यही कि क्योंकि सब कुछ ऑनलाइन शिफ्ट हो गया है, इस वजह से जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो उतना ग्रास्प नहीं कर पा रहे जितना वो ऑनलाइन क्लास, वो ऑफलाइन क्लासेस में कर पाते। और इसीलिए ये चेक करने के लिए कि क्या ऑनलाइन क्लासेस में उन्होंने ध्यान दिया भी है या नहीं, कुछ पढ़ा भी है या नहीं, या फिर वो केवल डिग्री अपनी ऑनलाइन ही जो है वो कंप्लीट कर रहे हैं, उन्होंने कुछ सीखा है इस सेमेस्टर में या नहीं, यही मालूम करने के लिए offline एग्जामिनेशन जो है इन यूनिवर्सिटीज़ ने कहा था कि अब होंगे। लेकिन फिर आए Covid-19 के केसेस राइज होना शुरू हो गए, फिर आई जम्मू कश्मीर सरकार की नई गाइडलाइंस और इन नई गाइडलाइंस पर रोक लगा दी गई offline क्लासेस के ऊपर भी और गैदरिंग्स के ऊपर भी, जो नंबर है गैदरिंग्स का उसे भी लिमिट कर दिया गया। अब अगर इसे इस तरीके से देखें कि किसी भी एक सेमेस्टर के लिए अगर एग्जामिनेशन मान लीजिए बीकॉम का हो रहा है, एमकॉम का हो रहा है, कोई भी एग्जामिनेशन अगर हो रहा है, कितने बच्चे एक समय पर एग्जाम दे पाएंगे? इन गाइडलाइंस की मानी जाए तो 25 से ज़्यादा लोगों को इकट्ठे होने की इजाज़त नहीं है। तो 25 बच्चे अगर एग्जामिनेशन देंगे तो कैसे पॉसिबल हो पाएगा कि एक बैच में बीकॉम के ही बैच में या जितने भी बैचेस हैं उसमें जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो 25-25 के बैचेस में एग्जामिनेशन दे पाए। एक दिन में भी अगर आपको बैच वो एग्ज़ाम कंडक्ट करना है तो आपको कितने सारे डिफरेंट डिफरेंट उसका स्केड्यूल बनाना है, कितने सारे फेजेस में आपको वो एग्जामिनेशन करना है, एक एग्ज़ाम करना है, उसके बाद बाकी एग्ज़ाम्स की बात अलग। तो इन गाइडलाइंस की वजह से परेशानी बन गई है कि क्या अब एग्ज़ाम्स इन यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। हालांकि इसको लेकर यूनिवर्सिटीज़ का परसेप्शन ये है कि एग्जाम्स जो हैं वो ऑफलाइन ही होने चाहिए, लेकिन क्योंकि Covid-19 के केसेस बढ़ रहे हैं, स्टूडेंट्स का ये कहना है कि एग्जाम्स अब क्लासेस अगर ऑनलाइन दोबारा से शिफ्ट हो गई हैं तो एग्जाम्स भी ऑनलाइन क्यों ना हो। इसको लेकर भी क्लैरिटी के साथ कुछ बताना होगा, आ, कुछ बताना होगा जम्मू कश्मीर की सरकार को, क्योंकि उन्होंने एग्जाम्स को लेकर स्पेसिफिकली तो कुछ मेंशन नहीं किया है, लेकिन ये ज़रूर कह दिया है कि जितने कॉलेजेस स्कूल्स हैं सबको अब ऑनलाइन शिफ्ट करना होगा, फिजिकल क्लासेस अलाउ नहीं की जाएंगी। वहीं गैदरिंग्स को लेकर मैंने आपको बता दिया कि केवल बैंकेट हॉल्स में ये कहा गया कि वैक्सीनेटेड लोगों के लिए 25% जो बैंकेट हॉल की कैपेसिटी है उस पर अलाउ किया जाएगा उन लोगों को गैदर होने के लिए, लेकिन या तो उनके पास वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर वेरीफाइबल RT-PCR या रैट की रिपोर्ट होनी चाहिए जो बहत्तर घंटे से बहत्तर घंटों से ज़्यादा पुरानी ना हो। और 25% जो ऑथराइज कैपेसिटी होगी किसी भी ओपन स्पेस की उसे फिर अलाउ कर दिया जाएगा कि वहाँ पर उतने लोग गैदर कर सकते हैं। अब एग्जामिनेशन हॉल की अगर बात की जाए तो वो भी एक एनक्लोज स्पेस है, एक बैंक्वेट हॉल की जगह खुली स्पेस नहीं है। वहीं कई सारी यूनिवर्सिटीज़ में जो क्लासरूम्स होते हैं वहीं पर एग्जामिनेशन कंडक्ट होते हैं, और ज़्यादा एनक्लोज स्पेस है जहाँ पर पॉसिबल नहीं हो पाता कि अगर आप 25 लोगों को भी बिठा रहे हैं तो उनकी सोशल डिस्टेंसिंग उतनी की जा सके। छः फुट की दूरी कहा गया है। क्या पॉसिबल है कि एक छोटे से क्लासरूम में आपने 25 बच्चों को बिठाकर एग्जाम लेना है और उनमें छः फुट की दूरी हो? कितने ऐसे यूनिवर्सिटीज़ में रूम्स होंगे जहां पर छः फुट की दूरी मेंटेन कर पाना पॉसिबल हो पाएगा? क्या पॉसिबल हो पाएगा कि जितने सारे स्ट्रीम्स हैं, जितने सारे सब्जेक्ट्स हैं, उन, उन सभी के बच्चों के एग्जाम भी लिए जा सके और इन गाइडलाइंस का भी पालन किया जा सके? एक ना एक चीज़ तो वायलेट होगी ही। या तो आप 25 बच्चों को नहीं कर पाएंगे, आपको ज़्यादा बच्चे करने पड़ेंगे, एक रूम में बिठाने पड़ेंगे, या सोशल डिस्टेंसिंग पॉसिबल नहीं हो पाएगी, या सभी का रैट, सभी का RT-PCR, सभी का वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट चेक करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। और इजी ऑप्शन फिर यही है कि आपको ऑनलाइन एग्जामिनेशन लेने हैं, जिन ऑनलाइन एग्जामिनेशन से ऑलरेडी यूनिवर्सिटी में अगर आप किसी से भी बात करें तो देखने को मिलता है कि लोग तंग आ चुके हैं कि बार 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 ऑनलाइन एग्जामिनेशन होंगे तो हम टेस्ट कैसे करेंगे कि आखिर बच्चे ने पूरे सेमेस्टर में कुछ पढ़ा भी है या नहीं। तो इसका एक वे आउट निकालने की ज़रूरत है, ये इंश्योर करने की ज़रूरत है कि Covid-19 के बढ़ते केसेस को ध्यान में रखते हुए अगर सरकार ये कह रही है कि सब कुछ ऑनलाइन शिफ्ट किया जाए, लोगों को भी कह दिया गया कि ये इंश्योर करें कि आप घर में बैठें, बाहर बाहर ना जाएं। नाइट कर्फ्यू लगाया गया है, सिनेमा हॉल्स की कैपेसिटी कम कर दी गई है, आउटडोर गैदरिंग्स की कैपेसिटी कम कर दी गई है, जितने भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं उनको इन पर्सन मीटिंग्स कम कम करने को कह दिया गया है। तो यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स में जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उन एग्ज़ाम्स को लेकर भी कुछ क्लैरिटी से बताया जाए कि क्या पॉसिबल हो पाएगा कि वो एग्जामिनेशंस ऑफलाइन कंडक्ट किए जाएं। और साथ ही में ये कि क्योंकि ये गाइडलाइंस कल शाम को ही आई हैं, जो एग्जामिनेशंस आज हो रहे हैं उनको लेकर क्या होगा और जो एग्जामिनेशंस अब कमिंग वीक में होने वाले हैं उनको लेकर क्या कोई नई नोटिफिकेशन, चाहे क्लस्टर यूनिवर्सिटी हो, जम्मू यूनिवर्सिटी हो या अन्य स्कूल्स एंड कॉलेजेस हैं, क्या वो निकालेंगे?